नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको भगवान शिव के एक ऐसे रहस्यमय मंदिर के बारे में बताएंगे, इस मंदिर में नाग देवता स्वयम शिवजी की पूजा करने आते हैं। इस रहस्यमय घटना को जानने के लिए इस विडियो मी आंत तक बने रहे। वैसे तो नाग हमेशा से ही शिवजी के गले में रहता है, नागों को शिवजी से जोड़ कर देखा जाता है। भगवान शिव के साथ नाग की भी पूजा की जाती है। लेकिन क्या आपने कभी ऐसे मंदिर के बारे में सुना है, जहां एक साप रोजाना मंदिर में आता है, और भगवान शिव की पूजा करके चला जाता है। जी हाँ, आपने सही सुना है, ये नाग पांच घंटे तक लगातार शिवलिंग की पूजा करता है और फिर चला जाता है, ऐसा क्यों होता है? ये आज भी एक रहस्य है, चलिए, जानते हैं, इस मंदिर और यहां घटने वाली घटना के बारे में, शिव जी का ये चमतकारी मं मंदिर उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के सलीमाबाद गाम में है, ये प्राचीन शिव मंदिर है, जहां कई सालों से लगातार नाग पूजा करने आता है, पहले मंदिर में कोई पूजारी नहीं हुआ करता था, लेकिन जब ऐसा देखा गया, तो भक्त भी वहां जाने ल मंदिर में आने के बाद वह मंदिर में पांच घंटे रहता है, उसके बाद वो तीन बजे वापस चला जाता है, इस दोरान मंदिर के गेट बंद कर दिये जाते हैं, जिससे वहां कोई न जा पाए, इस मंदिर को देखने और भगवान के दर्शन करने के लिए लोग दूर से आते हैं, और अपनी मुरादे पूरी करकर वापस जाते हैं, आम तोर पर साप को देखकर सब डर जाते हैं, लेकिन इस नाग को देखकर कोई भी नहीं डरता, सब ही इसे सम्मान की निगाहों से देखते हैं, और भगवान शिव के साथ इस नाग के दर्शन करने की आज तक इस साप ने ना तो किसी को डराया और ना ही काटा है। जब नाग आता है तो पुजारी खुद ही गेट लगा देते हैं। और जाने के बाद गेट खोला जाता है। ये नाग यहां कितने सालों से भगवान शिव की सेवा कर रहा है। जो कि भगवान शिव की पूजा करता है, मंदिर में नाग भगवान शिव के चारों तरफ लिप्टा रहता है और पूजा करता है। ये अपने आप में एक अद्भुत चमतकार है जो हर किसी को देखने को नहीं मिलता है। नाग को लेकर यहां आसपास कई सारी कहानिया प्रचलित है कि यह वही नाग है जो भगवान शिव अपने गले में लगा कर रखते हैं। तो कुछ लोगों का कहना है कि यह नाग सौ सालों से भगवान शिव की पूजा करने आता है। लेकिन आज तक कोई नहीं जान सका कि ऐसा क्यूं होता है कि एक नाग मंदिर में भगवान शिव की पूजा करने आता है। और वहभी तय समय पर आप भी इस मंदिर के दर्शन जरूर कीजिएगा और चमतकार को भी देखिएगा। अगर आप भी भोले बाबा के सच्चे भक्त हैं, तो कमेंट बॉक्स में ओमनम शुवाहत जरूर लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।